हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Naseem Ahmad. आज इस क्लास में कुछ Numericals बताएंगे Elevation in boiling point पर। तो Elevation in boiling point में दो फॉर्मूले आते हैं, उसके बारे में हम जानकारी देते हैं और उस पर न्यूमेरिकल हम बनाते हैं। एक है डेल टी बी, ये आता है आपका के बी, ये W into thousand by M into ये डब्ल्यू। अब ये क्या है तो देखिए डेल टी बी है, ये आपका एलिवेशन है boiling point, elevation in in boiling point. और के बी जो है होता है ये कांस्टेंट है, सॉल्वेंट के लिए उपयोग करते हैं, इसको नाम हुआ मोलल एलिवेशन कांस्टेंट। और ये किसके लिए होगा, सॉल्वेंट के लिए। ये वैल्यू जो होता है सॉल्वेंट के लिए वैल्यू होता है। और ये स्मॉल डब्लू है, स्मॉल डब्लू है, ये जो है ये सॉल्यूट का वेट है, ये नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, तो ये वेट ऑफ सॉल्यूट। और ये है आपका जो बड़ा डब्लू देख रहे हैं ये सॉल्वेंट है, तो weight of solvent, weight of solvent. और ये जो एम जो है दिया है ये मोलिकुलर वेट किसका है, जो वेट है सॉल्यूट का, ये मोलिकुलर वेट है सॉल्यूट का। यह आपका हो गया molecular weight of solute, molecular weight of solute. तो ये वैल्यू जो है क्वेश्चन में देखिए, elevation in boiling point del T B हुआ, के बी हुआ मोलल एलिवेशन कांस्टेंट सॉल्वेंट के लिए होगा। ये स्मॉल डब्लू है, छोटा है वेट ऑफ सॉल्यूट, ये मोलिकुलर वेट ऑफ सॉल्यूट। और ये जो बड़ा डब्लू जो लिखे हैं ये सॉल्वेंट का वेट को दर्शा रहा है। ये सब वैल्यू दिया रहेगा, इसमें से जो है दिया रहेगा, तो जो है जो निकालना है वो बाकी का वैल्यू दिया रहेगा। इसमें से कुछ पूछेगा के बी निकालिए, वेट ऑफ सॉल्यूट निकालिए या डेल टी बी निकालिए। डेल टी बी जो होता है, del T B equal to होता है टी माइनस टी नॉट। तो ये हो गया आपका टी है, ये boiling point है किसका, Solution का, boiling point of solution. और टी नॉट हुआ boiling point of solvent, ये है आपका boiling point of solvent.
तो इसमें अगर boiling point solution पूछता है तो ये हम निकाल लेंगे डेल टी बी या टी नॉट अगर मालूम है तो हम क्या निकालें, टी निकाल सकते हैं, boiling point solution का निकाल सकते हैं। यही दो फार्मूला है, इसका उपयोग करके हम निकाल लेते हैं जो दिया रहेगा, जो निकालना होगा, और गिवन वैल्यू दिया रहेगा, जो निकालना होगा निकाल सकते हैं। इसमें जो है राउल्ट्स लॉ में जो है आता है del T B equal to K B into molality, इसी से ये आगे बढ़ा है। इससे भी जो है अगर फार्मूला में जो है डेल टी बी मालूम है निकाल सकते हैं, इसे के बी दिया है तो हम मोलालिटी उस Solution का निकाल सकते हैं। तो मोटा मोटी यह फार्मूला हुआ, एक ये फार्मूला है और एक ये फार्मूला है, और यहाँ से हम मोलालिटी निकाल सकते हैं। अब इसी पर अब क्वेश्चन जो दिया गया है उसमें गिवन में क्या वैल्यू दिया गया है और क्या निकालना है, इसको लिखने से हम आसानी से फार्मूला में रखकर हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखा जाए। क्वेश्चन फर्स्ट क्या कहता है, an aqueous solution of glucose, glucose दिया है, ये aqueous solution of glucose containing 12 gram in 100 gram of water. ये ग्लूकोज का Solution है जिसमें वाटर का वेट दिया है 100 ग्राम और ग्लूकोज का वेट दिया है 12 ग्राम। तो जो दिया है हम लिख रहे हैं आंसर फर्स्ट। गिवन में जो दिया है, गिवन में दिया है आपको small W weight of solute, solute glucose है, ये 12 ग्राम दिया है। वेट ऑफ सॉल्वेंट दिया है, ये वाटर का है, वेट वाटर का है, सॉल्वेंट है, ये दिया है आपका 100 ग्राम दिया है। उसके कहता है was found to boil at इतना, माने एक्वस Solution, Solution का boiling point ये दिया है, तो ये टी दिया है 100.34 डिग्री सी, ये टी दिया है। इसमें के बी पूछ रहा है, के बी का वैल्यू निकालना है, तो के बी किसके लिए होगा, सॉल्वेंट के लिए, वाटर के लिए होगा, ये एच टू ओ के लिए होगा, सॉल्वेंट का। तो के बी जो भी दिए रहता है वो सॉल्वेंट का दिए रहता है, के बी पूछ रहा है इसमें। अब देखिए फार्मूला जो होता है, फार्मूला है आपका del T B equal to होता है के बी इसमें आता है चूंकि निकालना है, डब्ल्यू इंटू थाउजेंड अब by molecular weight of solute I into weight of solvent. अब बताइए इसको आपको निकालना है, के बी निकालना है, डेल टी बी हमको निकालना पड़ेगा।
अच्छा, ये वेट दिया है, वेट दिया है ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर वेट, तो हम यहाँ से जो है निकाल सकते हैं मॉलिक्यूलर वेट ग्लूकोज का C six H twelve O six, ये ग्लूकोज का है मॉलिक्यूलर वेट। तो इसका होता है बारह छः को बहत्तर, ये प्लस बारह सोलह छः छियानवे, ये सब जोड़िएगा तो ये आता है एक सौ अस्सी आता है मॉलिक्यूलर वेट। तो ये दे-, देखिए इसका भी वैल्यू है दिया है, इसका निकाल चुका है मॉलिक्यूलर वेट, ये कैपिटल बड़ा डब्लू दिया गया है, वैल्यू मालूम है। डेल टी बी, तो डेल टी बी जो निकलता है, डेल टी बी का फॉर्मूला होता है, डेल टी बी का फॉर्मूला होता है टी माइनस टी नॉट। तो टी तो दिया है, टी नॉट अगर देखिए तो टी नॉट ये क्या है, boiling point ऑफ सॉल्वेंट, ये boiling point of solution, boiling point of solvent. तो डेल टी बी का देखिए सॉल्वेंट वाटर है, तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं इसका वैल्यू जो है मालूम आप, ये boiling point वाटर का, ये boiling point of H two water, तो ये मालूम होता है कितना होता है हंड्रेड डिग्री सी, सौ डिग्री सेल्सियस पर क्या करता है, बॉयल करता है वाटर। तो ये मालूम हो गया। तो हम यहाँ से डेल टी बी निकाल सकते हैं, डेल टी बी बराबर टी माइनस टी नॉट, तो ये वैल्यू टी का वैल्यू है hundred point three four minus hundred, तो ये आपका हो गया zero point three four degree C. यहाँ से डेल टी बी निकल गया। अब हम के बी निकाल सकते हैं क्योंकि सबका वैल्यू मालूम हो गया, ये तीनों वैल्यू मालूम है, डेल टी बी मालूम है, के बी निकाल सकते हैं। हम इसमें वैल्यू पुट करते हैं तो इसमें वैल्यू है ये आपका जीरो पॉइंट थ्री फोर के बी। आप यहाँ से देखिए वेट जो है सल्यूट का बारह दिया है, आई इंटू थाउजेंड अब by molecular one eighty I into weight of solvent दिया है हंड्रेड, वेट ऑफ सॉल्वेंट कितना दिया है हंड्रेड दिया है। तो यहाँ से जो है वन तीन जीरो जो है नीचे से कट गया। अब यहाँ जो दिया है ये दो हो गया, ये थ्री हो गया, छः दूना बारह, छः त्रिका अठारह, तीन हो गया। तो के बी हम निकाल सकते हैं, इसलिए के बी अपनी जगह पर है, के बी इसको छोड़ दे तो तीन से इसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जीरो पॉइंट थ्री फोर में तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, क्या करेंगे दो से भाग दे देंगे। तो ये इसको डिवाइड करते हैं तो ये हो गया जीरो पॉइंट वन दो सात चौदह सत्रह इंटू थ्री, तो ये आपका हो गया सत्रह तीन इक्यावन, फिफ्टी वन, दो अंक जो है दशमलव के बाद दो अंक, तो zero point five one kelvin K G पर मोल, ये आपका आंसर हो गया। इस तरह के बी का वैल्यू निकला।
सेकेंड क्वेश्चन आंसर जो है टू, इसमें जो गिवन में जो दिया है उसका वैल्यू लिख रहे हैं। गिवन में, गिवन में क्या क्या दिया है। An aqueous solution of glucose, यहाँ Solution है, ग्लूकोज का Solution है, बॉयल्स एट इतना, तो ये boiling point किसका है, Solution का है। तो ये आपका टी जो है ये आपका boiling point है, हम लिख देते हैं ये boiling point of solution, ये आपका दिया है hundred point zero one degree C. The molal elevation constant, the molal elevation constant for water is इतना दिया है। तो ये केबी का वैल्यू दिया है, केबी वाटर का सॉल्वेंट है, ये zero point five kelvin KG per mole. Calculate the weight, weight निकालना है, कैलकुलेट वेट ऑफ ग्लूकोज माने सॉल्यूट का वेट यानी डब्ल्यू निकालना है, weight of solute and number of molecule, number of glucose molecule, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी निकालना है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स माने ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स का, माने इसमें ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स कितना है, जो Solution बनाया है ग्लूकोज का उसमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ग्लूकोज का निकालना है, ये भी दो गो चीज निकालना है इसमें boiling point. आइए देखिए फॉर्मूला जो लागू होगा, चूंकि boiling point दिया है, केबी दिया है, तो ये सब वैल्यू आता है del T B equal to K B और W into thousand by molecular weight of solute into weight of solvent. अब इसमें, इसमें आपको देखिए हमको डब्लू निकालना है, वेट ऑफ सॉल्यूट निकल जाएगा तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल सॉल्यूट का निकल जाएगा। तो पहला जो है वेट ऑफ सॉल्यूट हम निकालते हैं। अब ये सॉल्यूट कौन सा है, ग्लूकोज है, क्वेश्चन सेकंड में ग्लूकोज है, तो इसका मोलिकुलर वेट ग्लूकोज का हम निकाल सकते हैं। तो ये मोलिकुलर वेट हो गया C six H twelve O six, इसका होता है एक सौ अस्सी होता है मोलिकुलर वेट, ये मालूम हो। वेट ऑफ सॉल्वेंट, इसमें number of molecules of glucose in the solution contain सौ ग्राम वाटर, यानी यहाँ पर दिया है वेट ऑफ सॉल्वेंट दिया है, weight of given weight of H two O, H two O है सॉल्वेंट है सौ, ये दिया है आपका सौ ग्राम, सौ ग्राम दिया है। तो यहाँ से ये डब्लू आपको मालूम है, मोलिकुलर वेट हो गया, डब्लू मालूम है यहाँ से वेट ऑफ सॉल्वेंट, ये निकालना है। केबी का वैल्यू यहाँ पर दिया है, केबी का वैल्यू आ ये जो है डेल टीबी जो है निकल जाता है, डेल टीबी निकल जाएगा तो सबका वैल्यू मालूम है, इसका वैल्यू केबी का, एम का, ये बड़ा जो डब्लू है तीनों का वैल्यू मालूम हो दिया ही है, है कि नहीं। एम का हम वैल्यू निकाल दिए, दोनों का वैल्यू दिया है। डेल टीबी जो है हम निकाल लेते हैं, तो डेल टीबी का फॉर्मूला होता है T minus T naught, del T B होता है टी माइनस टी नॉट। अब यहाँ देखिए टी मालूम है इतना, boiling point Solution का मालूम है, तो boiling point सॉल्वेंट, सॉल्वेंट कौन सा है, वाटर है, तो टी नॉट आपको मालूम हो जाएगा, ये है boiling point of S two, ये होता है हंड्रेड डिग्री सी। तो हम डेल टी बी यहाँ से हम निकाल सकते हैं, डेल टी बी बराबर हो गया टी माइनस टी नॉट, तो यहाँ से आपका हुआ टी हो गया हंड्रेड, ये वैल्यू है hundred point zero one minus hundred, तो ये आ गया zero point zero one degree C. तो ये आपका वैल्यू जो है डेल टी बी निकल गया। अब ये वैल्यू जो है हम इसमें पुट करते हैं, तो ये हो गया जीरो पॉइंट जीरो वन और के बी का वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव, डब्लू निकालना है थाउजेंड, मोलिकुलर वेट वन एट्टी इंटू हो गया ये सौ दिया है। तो इस हालत में तीन जीरो ये कट गया, तीन जीरो कट गया, तो वेट हमको निकाल सकते हैं। देखिए वेट निकालिएगा तो इसको इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट फाइव गुणे डब्लू बराबर कितना होगा, अठारह को इसमें इधर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया वेट बराबर हो गया ग्लूकोज का वेट, तो zero point zero one into अठारह, अब बाई हो गया जीरो पॉइंट फाइव। तो इसको हम कर देते हैं ऐसे, दो अंक इसको हटा इसको ख़त्म कर देते हैं, तो दो अंक तो ये भी दो अंक आएगा, तो अठारह बाई का हो गया पचास हो गया, अठारह बाई पचास यानी अठारह बाई फाइव गुणे टेन, तो फाइव से डिवाइड कर पाँच दिए पंद्रह, पाँच छः के तीस, अब बाई टेन है तो एक अंक जाएगा, तो थ्री पॉइंट सिक्स ये वेट हो गया दो अंक यहाँ से।
तो ये, ये आपका आ जाएगा यहाँ से पाँच से डिवाइड कर, इसको और इजी करते हैं, अठारह बाई फाइव गुणे टेन, तो ये हो गया, डिवाइड करते हैं थ्री पॉइंट पाँच तीन पंद्रह और पॉइंट हो गया छः, छः, तीन हो गया, तीस हो गया, तो छः हो गया, three point six by ten है, तो ये हो गया जीरो पॉइंट थ्री सिक्स ग्राम हो गया, वेट ऑफ सल्यूट निकल गया इतना ग्राम। अब इत-, <coughs> इतना ग्राम जो है ग्लूकोज का वेट है, <coughs> तो उसमें हम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकाल सकते हैं। आप जानते हैं कि वन मोल, वन मोल अगर ले लेते हैं C six H twelve O six, तो ये मोलिकुलर वेट को ग्राम लिखते हैं, तो एक सौ अस्सी ग्राम हुआ। मोल कंसेप्ट आप देख सकते हैं, mole in terms of mass, mole in terms of number हम बताए हैं मोल कंसेप्ट में। तो वन मोल ये मॉलिक्यूल है, मोलिकुलर वेट को ग्राम में लिख दिया, इसमें कितना मॉलिक्यूल्स होगा, एन मॉलिक्यूल्स। तो एन का वैल्यू हम यहाँ रखते हैं, एन का वैल्यू होता है six point zero two into ten to power twenty three इतना मॉलिक्यूल्स ग्लूकोज का होगा एक सौ अस्सी ग्राम में। तो हमको निकालना है कि जीरो पॉइंट थ्री सिक्स ग्राम अगर ग्लूकोज है इसमें कितना मॉलिक्यूल्स होगा, तो zero point six, zero point three six into हो गया, ये एन वैल्यू हो गया six point zero two into ten to power twenty three. अब बाई हो जाता है, किसे भाग देंगे, वन एट्टी से भाग देंगे। अब देखिए इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो गया, ये इसको हम करते हैं छत्तीस इंटू टेन के पावर माइनस दो, आई इंटू हो गया six point zero two into ten to power twenty three, अब बाई एक सौ अस्सी। अब यहाँ से देखिए नौ दूना अठारह और नौ चौका छत्तीस, चार एक चार पाँच बीस, पाँच हुआ। अब पाँच को देखिए दस के पावर माइनस दो, दस के पावर माइनस तेईस, एंड बेस सेम है तो पावर जुटेता है, तो तेईस माइनस दो कितना इक्कीस हो जाएगा। अब पाँच से इसमें भाग देते हैं तो ये लगभग आ जाएगा one point two into ten to power mine-, minus नहीं होगा, ये आपका हो जाएगा इक्कीस। ये इतना मॉलिक्यूल्स हो गया कि इसमें वेट भी निकला और जितना ग्राम इतना ग्राम अगर ग्लूकोज है तो इसमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितना होगा उस Solution में, इतना मॉलिक्यूल्स होगा ग्लूकोज का। तो one point two into ten to power इक्कीस का हुआ, ये मॉलिक्यूल्स हुआ।
आंसर 3। देखिए गिवन में क्या दिया है, given the molar the molecular weight, the molecular weight of organic compound is 58 gram per mole. Molecular weight होता है एक मोल का वेट को बोलते हैं मोलिकुलर वेट। ये मोलिकुलर वेट सॉल्यूट का दिया है ऑर्गेनिक कंपाउंड का, ये मोलिकुलर वेट ऑर्गेनिक कंपाउंड का कितना दिया है, 58 लिख सकते हैं ग्राम पर मोल, एक मोल का वेट होता है। आइए 24 ग्राम ऑफ दिस, माने ये सॉल्यूट का वेट, और 24 ग्राम ऑफ दिस इज डिजॉल्व, तो वेट ऑफ सॉल्यूट है दिया है 24 ग्राम। अब इसको डिजॉल्व कर रहा है 6 ग्राम वाटर में, तो वेट ऑफ सॉल्वेंट हो गया एच टू ओ का वेट, एच टू ओ का वेट 100 ग्राम है, वाटर है। कैलकुलेट इट्स boiling point. जब डिजॉल्व कर रहे हैं सॉल्वेंट में तो Solution बना तो उसका boiling point पूछ रहा है। तो इसमें जो है boiling point पूछ रहा है Solution का, ये आपका boiling point है ऑफ Solution, ये आपका पूछ रहा है boiling point. तो इसमें और आगे कह रहा है when vapor pressure of water, vapor pressure of water becomes 760 mm at 99.725 degree C. KB for water, KB का वैल्यू दिया है। देखिए वेपर प्रेशर ऑफ वाटर का, सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर कितना 760 mm पर। तो ये देखिए जिस टेम्परेचर पर अगर वेपर प्रेशर 1 एटीएम यानी 760 mm, ये आपका देगा 1 एटीएम बराबर होता है 76 ये सेंटीमीटर ऑफ एच जी, या इसको बोलते हैं 1 सेंटीमीटर 10 एम एम होता है तो 760 एम एम। ये स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है 760 एम एम। तो क्या कहता है जिस टेम्परेचर पर अगर वेपर प्रेशर बढ़ते बढ़ते 1 एटीएम माने 760 एम एम हो जाए तो उस टेम्परेचर को बोलते हैं boiling point. तो ये जो दिया है ये boiling point किसका है, वाटर का। <coughs> तो यही है कि मान लें कि देखिए कि जिस टेम्परेचर boiling point क्या है, जिस टेम्परेचर पर वेपर प्रेशर बढ़ते बढ़ते कितना हो जाए, वन ए टी एम हो जाता है, तो उस टेम्परेचर को boiling point कहते हैं। तो ये आपका वैल्यू जो है टी नॉट का है, टी नॉट ये boiling point of water value ये दिया है ninety nine point seven two five, seven two five degree C. यही है कि अगर हम ग्राफ अगर खींचते हैं, देखिए अगर ग्राफ खींचते हैं, इधर टेम्परेचर दे दिया, इधर वेपर प्रेशर ये बढ़ते क्रम में ये जो है ग्राफ दे दिया, ये इसका ये वैल्यू जो है ये वेपर प्रेशर बढ़ते हैं यहाँ तक ले वेपर प्रेशर हम मान कर चलते हैं कि ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर माने वन ए टी एम ये बराबर होगा सात सौ साठ एम एम। अगर ग्राफ अगर खींचते हैं तो देखिए तो इस टेम्परेचर पर इस वाटर का एच टू ओ का वेपर प्रेशर बढ़ते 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 कितना हो गया, वन ए टी एम आ गया। इसका वेपर प्रेशर कितना हो गया, वन ए टी एम। तो क्या कहता है कि जिस टेम्परेचर पर इसका वेपर प्रेशर कितना हो गया, वन ए टी एम के बराबर हो गया, तो इस टेम्परेचर को बोलते हैं boiling point बोलते हैं। क्योंकि वाटर है तो वाटर का boiling point ये कितना इसमें दे रहा है, ninety nine point seven two five. तो जिस टेम्परेचर पर वेपर प्रेशर ये बढ़ते बढ़ते कितना हो जाए, तो ये यहाँ पर वो वन ए टी एम हो जाए, तो इसका वेपर प्रेशर, इसका वेपर प्रेशर बढ़ते बढ़ते कितना हो गया, वन ए टी एम हो गया। कितना टेम्परेचर पर, इतना टेम्परेचर पर, तो इस टेम्परेचर को बोलते हैं boiling point. तो boiling point चूंकि ये वाटर का कितना यहाँ दिया है ninety nine point seven two five degree C. अब इसमें देखिए केबी का वैल्यू इसमें दिया है, वाटर का सॉल्वेंट का केबी का वैल्यू इसमें दिया है zero point five one three kelvin KG पर मोल, ये वैल्यू दिया। अब इसमें देखिए हमको निकालना है boiling point of solution, boiling point of solution निकालना है। तो ये कहाँ से आएगा, देखिए फॉर्मूला हम लिखते हैं डेल टी बी बराबर होता है K B into W into thousand अब by molecular weight of solute into weight of solvent. अब आइए देखिए डेल टी बी का वैल्यू जो है मालूम नहीं है, तो डेल टी बी अगर निकल जाएगा, डेल टी बी निकल जाएगा, डेल टी बी होता है K B T minus T naught होता है। देखिए ये निकालना है आपका वैल्यू, ये टी निकालना है, ये मालूम है। अगर डेल टी बी निकल जाएगा और टी नॉट मालूम है, डेल टी बी निकल जाए, टी हम निकाल सकते हैं, तो डेल टी बी हम निकालते हैं। इसमें के बी का वैल्यू दिया है, वेट ऑफ सल्यूट दिया है, मोलिकुलर वेट इसका दोनों का दिया है, ये दोनों वैल्यू मालूम है, ये भी वैल्यू मालूम है।
weight of solvent, ये सब वैल्यू मालूम है। हम डेल टी बी निकाल देंगे। डेल टी बी अगर निकल जाएगा तो टी हम निकाल सकते हैं। तो ये आपका हो गया के बी है जीरो पॉइंट फाइव वन थ्री, ये आपका वेट ऑफ सल्यूट हो गया twenty four into thousand by molecular weight इसका दिया है फिफ्टी एट और वेट ऑफ सॉल्वेंट दिया है सिक्स हंड्रेड। तो इसको यहाँ से दो जीरो ये कट जाता है, यहाँ से हम कर रहे हैं छः चौका चौबीस चार हुआ, इसे दो ये हो गया उनतीस हो गया। तो इस तरह आपने देख रहे हैं कि zero point five one three into कितना हो गया टू, इंटू कितना है यहाँ दस है, अब बाई उनतीस है। मल्टीप्लाई करते हैं दो, ये सिक्स हुआ और दो हुआ और पाँच दूना दस हुआ, ये है दो तीन अंक के बाद दशमलव, तो वन पॉइंट। तो पहले एक काम करते हैं, इसमें टेन से मल्टीप्लाई कर देते हैं और उसके बाद दो से, तो ये हो गया, इसको जब पॉइंट एक आ गया तो ये आ गया five point one three into two by twenty nine. अगर तीन से दो से मल्टीप्लाई से करते हैं तो ये हो गया सिक्स और दो एक दो और पॉइंट और ये हो गया दस बाई ट्वेंटी नाइन। तो इसको अगर हम करते हैं तो ये वैल्यू आ जाता है डिवाइड कर zero point three five four. तो यहाँ से डेल टी बी का वैल्यू निकल गया। तो चूँकि डेल टी बी बराबर होता है टी माइनस टी नॉट, इसलिए टी अपनी जगह पर छोड़ देते हैं, तो टी नॉट इसमें जुटेगा, ये तो माइनस टी नॉट है तो उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो ये आपका टी नॉट और प्लस डेल टी बी। तो टी नॉट का वैल्यू है, टी नॉट का वैल्यू आपको दिया है यहाँ पर, boiling point of water दिया है, तो ninety nine point seven two five और प्लस हो गया zero point three five four. तो इस तरह इसमें जोड़ दीजिएगा, पाँच चार नौ हुआ और पाँच दो सात, आ ये हो गया सात तीन दस के जीरो और पॉइंट और दस और नौ एक दस के जीरो, और ये भी कितना हो गया नौ एक दस, यानी hundred point zero seven degree C आपका यहाँ आंसर हो गया। यहाँ जो है आंसर फोर, क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, the molal elevation constant of benzene. Benzene यह सॉल्वेंट है, क्योंकि जो मोलल एलिवेशन कांस्टेंट केबी जो होता है सॉल्वेंट का होता है, तो केबी वैल्यू दिया है गिवन में, गिवन में केबी वैल्यू यहाँ दिया है 2.52 केल्विन केजी पर मोल। ये Solution of सब ऑर्गेनिक सब्सटेंस। अब इस बेंजीन में कोई ऑर्गेनिक सब्सटेंस क्या होगा, सॉल्यूट को डिजॉल्व किया जाता है, डिजॉल्व किया जाता है तो कहता है कि इन बेंजीन, बेंजीन में डिजॉल्व किया जाता है, बॉयल्स एट इतना degree C higher than benzene, यानी स्वाभाविक है कि अगर मान ले के <clears throat> जितना boiling point होगा सॉल्वेंट का, अगर सॉल्यूट उसमें ऐड करते हैं तो उसका boiling point Solution के क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो कितना बढ़ जाता है, इतना बढ़ जाता है। तो ये in, increase in boiling point है, यानी डेल टीबी का वैल्यू जो है, डेल टीबी का वैल्यू है 0.126 डिग्री सी। यहाँ पर ये कह रहा है जब यहाँ पर जो है Solution जब बना रहे हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड ले लिए, सब्सटेंस ले लिए, बेंजीन में Solution बना तो बॉयल, बॉयल्स करता है, इतना बढ़ गया, हायर हो गया बेंजीन से, तो जो इंक्रीज इन boiling point इतना बढ़ गया, यानी बेंजीन का जितना boiling point है उससे कितना ये ज़्यादा हो गया, 0.126। तो ये डेल टीबी का वैल्यू है, माने increase in elevation in boiling point. What is the molality, molality पूछ रहा है, मोलालिटी निकालना है। तो चूंकि जानते हैं डेल टीबी बराबर होता है के बी इंटू मोलालिटी, तो मोलालिटी बराबर क्या हो गया, डेल टीबी बाई के बी। तो डेल टीबी है 0.126, अब बाई के बी जो है, के बी का वैल्यू है 2.52। अब यहाँ पर देखिए दशमलव को हटाइए, ये पूरा दशमलव, तो ये आ गया 126, तीन अंक आ रहा है तो ये भी तीन अंक तो जीरो आ जाएगा, तो 2520। अब इसको हम डिवाइड करेंगे तो डिवाइड कीजिएगा तो आ जाता है 0.05, यानी मोलालिटी कितना हो गया 0.05। ये आपका आंसर हो गया। विद्यार्थियों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर पॉसिबल हो तो लाइक और शेयर कीजिए। धन्यवाद।